एक और जान देश वे परदेश में कोरोना की दूसरी लहर इस कदर सक्रिये हो चली है कि उत्रोतर आंकडे बढ़ते देखे जा सकते हैं तो वहीं हर खासों में एक जागरुकता की लहर भी देखी जा सकती है स्थान्य श्री श्याम होस्पिटल COVID-19 वेक्सिनेशन सेंटर पर इंदोरिया टाइम्स इंदोरिया समाचर जगत डारेक्टर डाकेश शर्मा द्वारा सै पतनी वेक्सिन लगवाई जाने के उपरांत कहा कि वेक्सिन के बावजूद हमें दो गज की दूरी और मास्क है जरूर गाइड लाइन का पालन किया जाना जरूरी है इस अफसर पर व्यपारी सुरेश मित्तल, श्रीमती विनोध मित्तल, विरेंद्र बिर्मिवाल, श्रीमती जया बिर्मिमाल, एवं फतेचंद अगरवाल, श्रीमती चमेली अगरवाल, सहित जागरूप नागरिकों सहित वेक् जब्सक्नमी तर्य गूद्स सब्सक्राइब तर्च अब्सक्राइब करना है प्रद्टि पत्ती चला चाहिए ज़ा कि अधा सी जाद करना है तो कि अपने पूर्चनरी मेजर्स खते हुraf जिसके बैजर करेंगे तो भी आप दो को जीप आएंगे प्राइमिस्ट्री नरी दिर मोधी इती बात कहते हैं कि वैक्सिन यदि हमारी उन्रिजर करती है वह में जरूर लखने चाहिए लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम वैक्सिन लगाता जिनकूल लाकरवाब बेवर्णा हो जाएं हमें चाहिए कि हम सोचल डिस्टेंसिंग का पारण भी करें मास का उस्तोर भी करें और हर संबाव हम सच्छे ताका भी पारण करें जदि हम ऐसा करेंगे तो नी संदे हम कोरोना को जीख पाएंगे स्रीशांग हॉस्पिटल पोटपुली छेटर का एक ऐसा नेजी हॉस्पिटल है जिसे बॉर्लमेट खेद्वाराधी करत किया गया है यह तमाम उन सारे माशनों को पुझा किया जाता है जो कोरोना की इस जन्ग के अंतरगर एक आम गर्ति को सुद्धा करवाता है यानि मैं अप्र राकेश तरवाधी त्रेपन साब भी उम्रों में वैक्सिन लगवा सकता हूं और इस बाद का मैसेज कर सकता हूं कि हाँ हमें कोई खत्रा नहीं है तो जिस तरह की सोचल मीडिया के उपर को द्लामक न्यूज आ रही है कि इसके लगवाने के बाद परिशा कर दो